So friends, welcome back to my channel. So आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि WhatsApp में आप सिर्फ सिंगल टिक कैसे दिखा सकते हो। यानी कि दोस्तों आपको WhatsApp पे कोई भी मैसेज करेगा तो सिर्फ उसको जो है सिंगल टिक ही शो करेगा। जैसे कि दोस्तों समझ लो कि यहाँ पे आपके मोबाइल का इंटरनेट डाटा जो है यहाँ पे 24 घंटे के लिए ऑन रहेगा और दोस्तों यहाँ पे आपका WhatsApp भी ऑन रहेगा, फिर भी दोस्तों आपको WhatsApp पे कोई भी मैसेज करेगा तो सिर्फ दोस्तों उसको जो है सिंगल टिक ही शो करेगा। ना तो दोस्तों आप उसे ऑनलाइन दिखोगे और ना ही डबल टिक शो करेगा, और सिर्फ दोस्तों सामने वाले को जो है सिंगल टिक ही यहाँ पे शो करने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आप सभी को लाइव प्रूफ करके भी दिखाने वाला हूं। तो फ्रेंड्स जानने के लिए बस दोस्तों आपको इस वीडियो में जो है लास्ट तक बने रहना है। और हाँ फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज दोस्तों एक सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ में वीडियो को एक लाइक भी जरूर कर लेना। तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो यहाँ पे मैं आप सभी को इस वाले WhatsApp से इस वाले WhatsApp में एक मैसेज करके दिखा देता हूँ। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैं एक मैसेज को जो है टाइप कर लेता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने एक मैसेज टाइप कर लिया है और यहाँ से इस मैसेज को जो है यहाँ पे मैं सेंड कर लेता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने मैसेज को सेंड कर लिया है और यहाँ पे मैसेज भी सेंड हो चुका है और यहाँ पे रिसीव भी हो चुका है। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे डबल टिक शो कर रहा है और यहाँ पे ऑनलाइन भी शो कर रहा है। और जैसे ही मैं मैसेज को रिसीव करता हूँ तो तुरंत ही यहाँ पे ब्लू टिक भी शो कर रहा है। तो अभी मैं आप सभी को वो सेटिंग करके बताने वाला हूं, जिसे करने के बाद दोस्तों आपको कोई भी बंदा मैसेज करेगा तो दोस्तों उसको सिर्फ सिंगल टिक ही शो करेगा। एक तो दोस्तों उसको डबल टिक भी नहीं शो करेगा, ब्लू टिक भी नहीं शो करेगा और यहाँ पे ऑनलाइन भी शो नहीं करेगा, वो भी दोस्तों बिना किसी ऐप के। तो दोस्तों वो सेटिंग कैसे करना है यहाँ पे मैं आप सभी को बता देता हूं और उसके बाद दोस्तों वापस आप सभी को मैं मैसेज करके दिखा देता हूं कि यहाँ पे ऑनलाइन शो करता है या डबल टिक शो करता है, वो सभी आपको यहाँ पे लाइव प्रूफ देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों वो सेटिंग करने के लिए सिंपली दोस्तों आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको अपने WhatsApp पे ऐसे लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो ऐप इन्फो करके एक ऑप्शन है, तो इस वाले ऑप्शन पे आपको इसे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो अगर दोस्तों यहाँ पे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस यानी कि दोस्तों ऐसे लॉन्ग प्रेस करने के बाद दोस्तों ये वाला ऑप्शन नहीं आ रहा है तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल के सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऐप्स करके ऑप्शन मिल जाएगा, नहीं तो दोस्तों यहाँ पे आपको मैनेज ऐप करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो उस पर आपको ऐसे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैनेज ऐप, तो उस पर आपको ऐसे क्लिक करना है और यहाँ पे आपके मोबाइल में जितने भी ऐप्स रहेंगे सारे के सारे यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अपना WhatsApp जो है यहाँ पे ढूंढ लेना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो WhatsApp, तो इस पे जैसे क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पे भी आपको सारी की सारी वही सेटिंग्स देखने को मिल जाएगी। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे मैंने आप सभी को बताया कि ऐसे लॉन्ग प्रेस करने के बाद ऐप इन्फो पे जाओगे तो आपको वो सेटिंग जो है वो देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो डाटा यूजेज करके एक ऑप्शन है, तो उस पर आपको ऐसे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो mobile data SIM 1, mobile data SIM 2 और वाईफाई और बैकग्राउंड डाटा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको जो है सिम 1, सिम 2 और ये वाईफाई वाले ऑप्शन को जो है इस तरह से ऑफ कर लेना है। इतना सेटिंग करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको अपने WhatsApp को जो है पूरी तरह से यहाँ से इसे क्लियर कर लेना है। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप सभी के सामने अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा मोबाइल का डाटा भी यहाँ पे ऑन है और यहाँ पे मैं इसे WhatsApp को भी ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो, अभी आप देख सकते हो, और यहाँ से मैं इसे अभी WhatsApp को बंद कर दिया या ओपन रखो, आपको कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। अभी आप सभी के सामने यहाँ पे मैं एक मैसेज करके दिखा देता हूँ। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो हाई करके यहाँ पे मैंने सेंड कर लिया है। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे एक हमें नोटिफिकेशन भी मिल चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हो WhatsApp पे एक आपको जो है आपको WhatsApp पे कोई मैसेज कर रहा है, लेकिन दोस्तों आपके WhatsApp पे यहाँ पे आपको शो करेगा, लेकिन आपको मैसेज देखने को नहीं मिलेगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने WhatsApp भी ओपन कर लिया है। फिर भी दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे सिर्फ इस बंदे को जो है यहाँ पे हमारा लास्ट सीन शो कर रहा है और यहाँ पे आप देख सकते हो सिर्फ सिंगल टिक ही शो कर रहा है। और यहाँ पे मैं एक मैसेज आप सभी के सामने करके दिखा देता हूँ। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो सिर्फ दोस्तों यहाँ पे आपको WhatsApp पे नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो you have a new message, यहाँ पे आपको WhatsApp पे कोई मैसेज कर रहा है ऐसा आपको पता चल जाएगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको मैसेज रिसीव नहीं होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे सिर्फ सिंगल टिक शो कर रहा है और यहाँ पे Online भी शो नहीं कर रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे जितने भी मैसेज करोगे आपको नोटिफिकेशन यहाँ पे मिलता रहेगा, सिर्फ दोस्तों यहाँ पे मैसेज रिसीव नहीं होगा। और दोस्तों ऐसे इस तरह से दोस्तों आप जो अपने मोबाइल का डाटा ऑन करके किसी भी ऐप को यानी कि यूट्यूब चला सकते हो, फेसबुक चला सकते हो, इंस्टाग्राम चला सकते हो। सिर्फ दोस्तों आपको WhatsApp पे जो है मैसेजेस नहीं आएंगे, कोई भी आपको मैसेजेस करेगा तो दोस्तों उसका नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे मिलता रहेगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो चेकिंग फॉर न्यू मैसेज, यानी कि you have a new message, आपको WhatsApp पे कोई मैसेज कर रहा है ऐसा आपको पता चलेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपका इंटरनेट डाटा ऑन रहेगा, यानी कि दोस्तों आप जो है अपने WhatsApp पे Online रहोगे, फिर भी दोस्तों हर किसी को आप ऑफलाइन ही दिखोगे, हर किसी को जो है यहाँ पे सिंगल टिक ही शो करेगा। अगर दोस्तों वापस आपको अपने WhatsApp को ऑन करना है, यानी कि दोस्तों वापस आपको सभी WhatsApp on करना है, तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे इस वाले WhatsApp पे आपको वापस से वही सेटिंग पे चले जाना है, ऐप इन्फो पे और डाटा यूसेज पे चले जाना है। और दोस्तों ये वापस ये सारे के सारे ऑप्शन जो है आपको इस तरह से ऑन कर लेना है। इतना सेटिंग करने के बाद दोस्तों तुरंत ही आपके WhatsApp पे मैसेजेस आने लगेंगे। जैसे कि आप देख सकते हो ये सारे के सारे हमने मैसेज सेंड किए थे वो यहाँ पे अभी सेंड हो चुके हैं और यहाँ पे आज भी चुके हैं। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे हमने सारे मैसेज रिसीव कर लिए। अभी इसको ब्लू टिक भी शो करने लगा और यहाँ पे Online भी शो करने लगा। तो इस तरह से दोस्तों आप भी अपने WhatsApp पे सेटिंग करने के बाद दोस्तों आप अपने मोबाइल में, यानी कि दोस्तों अपने WhatsApp में 24 घंटे Online रहोगे फिर भी दोस्तों सामने वाले को जो है आप ऑफलाइन ही दिखोगे। और दोस्तों यहाँ पे डबल टिक भी शो नहीं करेगा, सिर्फ दोस्तों उससे जो है सिंगल टिक ही शो करेगा। बस दोस्तों आपको जो मैंने सेटिंग बताई है वही सेटिंग आपको कर लेना है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you दोस्तों।